दोस्तों फाइनली आप लोगों के सामने है स्मार्टफोन ओप्पो का F25। ये काफ़ी रूमर्स में बना हुआ है, काफ़ी कुछ ज़्यादा ही। हालांकि बताया जा रहा है कि एक चीज़ कि ये ओप्पो F23 का ही सक्सेसर होगा, जो कि पिछले साल कंपनी ने लॉन्च किया था, शुरुआत में ही लॉन्च कर दिया था। अब इसको 25 को लॉन्च करने का तात्पर्य यही है कि इसमें जो भी कुछ फीचर्स है, स्पेसिफिकेशंस है, उससे थोड़ा सा ज़्यादा हट के होगा, ज़्यादा कुछ नहीं। लेकिन बता दूं आपको कि ये इलेवन एफ का भी रीब्रांड वर्जन कह सकते हैं, जो ओप्पो रेनो का था इलेवन सी, ठीक है। अब यहाँ पे ओप्पो F25 जो F series है, काफ़ी कुछ ज़्यादा माना गया है कि इसको आपको सस्ते में होंगे, लेकिन रेनो इलेवन एफ का रीब्रांड वर्जन कहा गया है तो कहीं ना कहीं आपको थोड़े से चीज़ें मिल सकती है जो काम की हो सकती हैं। जैसे अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो 6.78 इंच की एमोलेड डिस्प्ले, जिस पर फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाली 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट और 2160 हर्ट्ज़ का पी डब्ल्यू एम डिमिंग और 10 बिट कलर जैसे कई फीचर्स मिल रहे हैं। मोबाइल के एक अच्छे अनुभव के लिए ब्रांड ने मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 चिपसेट का यूज़ कर रहा है। और रैम और स्टोरेज की बात करें तो आठ G B RAM plus two five six G B का इंटरनल स्टोरेज और इसके साथ ही सिक्स जी बी का वर्चुअल रैम का भी सपोर्ट है। Oppo F25 5G में इंडिया में एक शानदार ट्रिपल रियर कैमरे के सेटअप के साथ लॉन्च हो रहा है, जो कि टू फाइव सिक्स जी बी का स्टोरेज है। इंटरनल स्टोरेज भी काफ़ी सिक्स जी बी वर्चुअल रैम के साथ आ रहे हैं, जैसे कि दोनों को अगर मिला दिया जाए तो फोर्टीन जी बी तक यूज़ कर सकते हो। ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप है, एल ई डी फ्लैश के साथ है और साथ ही में ओमनी विजन का भी है प्राइमरी कैमरा, जो कि आठ मेगापिक्सल का सोनी का M X three five five ultra wide lens और टू मेगापिक्सल्स का ओमनी विजन और V zero V two B one zero का माइक्रो कैमरा लगाया गया है। फ्रंट की बात करें तो इसमें आपको कॉल पर 32 मेगापिक्सल का मिल रहा है, जो कि Sony I M X six one five front का लेंस होगा। और वहीं अगर मैं बैटरी की लेकर बात करूं तो बैटरी आपको कहीं ना कहीं मिल रही है पाँच हज़ार के एम एच की बैटरी, जी हाँ, उसको बड़ी सी बैटरी को चार्ज करने के लिए सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। और साथ ही में I P sixty five rating है, जहाँ पे dual SIM five G, in display fingerprint sensor और ब्लूटूथ वाईफाई जैसे कई फीचर्स भी हैं। F25 को फाइव जी इंडिया में लेटेस्ट एंड्रॉयड 14 पर लॉन्च कर सकता है, जहाँ पे कलर ओ एस 14 पर बेस्ड रखा गया है। बता दूं कि इसमें ये जो स्मार्टफोन को जो ओप्पो रेनो 11F का रीब्रांड वर्जन बताया जा रहा है, जिसे कंपनी ने थाईलैंड में ही लॉन्च किया था। अब कंपनी ने अभी भी इसके बारे में कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं दी है, लेकिन जो कुछ है आपके सामने है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो तक वीडियो को पसंद आ जाए जब लाइक करना, Share करना। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।